रूस युक्रेन युद आए दिन नए मोड ले रहा है। रूस को मजबूर टक कर दे रहा है। दोनों देशों की ओर से जमीन और हवाई दोनों तरहा के हमले जा रही है। रूस युक्रेन एक दूसरे पर हावी होने की पुर्जोर कोशिश कर रहे हैं। हाल में युक्रेन ने ड्रोन अटैक कर रूस को बड़ा जटका दिया। युक्रेनी ड्रोन्स ने रूसी इलाकों पर बंबारी की जिसमें पांच लोगों की मौथ हो गई। इस हमले से तिल मिलाई रूसी सेना ने भी बिना देरी के युक्रेनी शहर पर भीशन एर स्राइक की। इस से युक्रेन में खल बली मच गई। ऐसा दावा है कि युक्रेन में हमले से मची चीख उकार पश्चमी देशों के कानों तक भी पहुँची। रूस के तापर तोड हमलों में लगातार इजाफा हो रहा है। इसले महीनों युक्रेन के कई इलाकों पर कबज़ा जमाने वाली रूसी सेना फिर से अटैकिंग मोड में आ गई है। रूस के नए FAB 3000 भारी हवाई बम के इस्तेमाल का एक वीडियो सामने आया है। जिसने युक्रेनी सेना में खल बली मचा दी है। दोनेस्क पीपल रिपबलिक की न्यूँ यॉक बस्ती में रूस ने युक्रेनी ठिकानों के खिलाफ इसका इस्तेमाल किया। इसका एक वीडियो भी सामने आया है। ग्लाइडेन मॉड्यूल से लैस तीन टन के उच्च विस्वोटक बम ने एक युक्रेनी कमान सेंटर पर हमला किया। रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि इस हमले में कम से कम साट सैनिक मारे गए हैं और युक्रेन के चार सैन ने वाहन नश्ठ हो गए हैं तो वहीं कमान सेंटर की पूरी बिल्डिंग का नाम उनिशान मिट गया है। न्यूयोक में किये गए हमले के ड्रोन फुटेज में एक बड़ा भयंकर ब्लास्ट कैमरे में कैद हुआ है। हाला कि रूसी रक्षा मंत्राले ने इस पर अभी कोई टिपपणी नहीं की है। बताया जाता है कि रूसी सेना ने FAB 3000 को पहली बार कारकीव इलाके में तैनात किया था। डिफेंस एक्सपर्ट्स की माने तो FAB 3000 बम इतने घातक होते हैं कि ये सबसे मजबूत किलेबंदी को भी पल भर में नश्ट कर देते हैं। इनकी लेटेस टेकनॉलजी टारगेट को सटीकता के साथ वार करने में सक्षम बनाती है। पस्चिमी देश भी FAB 3000 की ताकत को मान चुके हैं। यही वज़े है कि FAB 3000 और हवा से लॉंच होने वाले छोटे बम जिन्हें रूस ने पॉप आउट विंग और सैटलाइट नविगेशन के साथ अपग्रेड किया है। ऐसा दावा किया जाता है कि हाल ही में रूस ने युक्रेन के फ्रेंट लाइन सैनिकों के खिलाफ ऐसे खतरनाक हतियारों का इस्तेमाल किया है। हालाकि युक्रेन के पास भी ग्लाइडर बम हमलों के लिए कुछ काउंटर है। गौरतलब है कि रूस डॉनबास में लगातार बढ़त बना रहा है। माई की शुरुआत में बॉसको ने खारकीव में भी अपना हमला किया था। झाल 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 झाल